सबसे अहम के है खुराख है लेकर बीजे की सरकार ने कहा कि एक किलो चावल एक आदमी एक महीन अखाए लेकर उसके बाव यूद बीजे सरकार कॉंग्रस पार्टी का कट हुआ जिला के बनी तैसिल में एक रोजा अवामी इजलास मनकद हुआ जिसमें कॉंग्रस पार्टी के रियास्ती सदर विकार सुलवानी वर्किंग प्रेजिडेंट रमन भला जिला सदर पंकर डोगरस में के कारकुनान मौजूद थे ताहम कॉंग्रस के तमाम लेडरा ने बढ़ती महंगाई बेरोजगारी के खिलाव रोशनी डाली इस मौके पर रियास्ती सदर विकार सुलवानी ने भाजपा को आड़े हाथ हूं लिया और भाजपा को देश में नफरत फैलाने वाली पार्टी कराद देते हुए कहा कि भाजपा जमान ने अवाम को अच्छे दिनों के खौब के बदले में गरीब अवाम को खून के आंसर लाया है और महंगई को काम करने के बजाए महंगई को आसमान पर ले गई हैं और रियास्त के दो टुकडे करके लोगों के बन्यादी हकुग को भी छीन लिया है और जो अपने नए बच्चे हैं जाए उन मुसल्मान के राजपूर्ट के अगदी के द्रिक के उन बच्चों का सूचो मता हो इन लोगों के बहकावे में सबने अजादी की जंग लड़े यहां से अलेजु को बगार शाहत ने दी कुर्मानिया दी उस वक्त कोई एंदो मुसल्मान का फसाद नी यह बाज में भीजे पी ने यहां लाट इसलिए जिस तरीके से उन भुजर्गों ने हमारे देश को आजाद किया उस तरीके से आज आज आपको सबको कटे हुना जो यह पार्शाराय बढ़ाते हैं जो यह बाते बोलते हैं उनको बोलो महगाई कव हुई उनको बोलो हमारे बच्चु का रोजगार मिला हमारी बनी में सड़के बनी हमारी बनी में पानी की स्की में आई हमारी बनी में स्कूल खुले इनका जवाब दो पुद्रा पुद्रा लाख कोटू में आए दोदो करोड नोग्रिया मिली इसका जवाब दो जो आप कह रहे हो नफरत की वाद है उसका जवाब हम आपको दे लेहादा बुदर को इस चीज से आपको खबरदार रहने की तुरत है हम और आएं काजल राष्मूत की शकल में और इन्शाला इसको चिताएंगे इन्ही अलफास समयाब से जासी कॉंग्रेस की तरफ से मेने और मेरे साथियों ने बला साथी और सारे साथी और पुरे कश्मीर में जमू में हमने पबलिक आउट रीच और वरकरों से मिलने का एक पुरा प्र लोलाव केरिया में था, कुलगाम में था, अभी बनी से हमने शुरू किया, अभी बिसोली है, बाद में बदरवा, किश्टवाड, बलेसा भी है, तो हम बरकरों से मिल रहे हैं, और लोगों की समस्याईं को देख रहे हैं, जैसे अभी मैं बड़ा हैरान हुआ, कि एक SDM सब ड आगजनी हुई थी, और वहां बचता किया, जब फायर सर्विस नहीं होगी, तो बचाएगा कून, तो हम बड़ा दुखे हमें और बड़े कंडम करते हम, सरकार को इमिजेडली वार फूड बेस पे यहां पे फायर सर्विस बेजनी चाहें, इसी तरीके से यहां पे सडकों की प्राबलम्स है, लोगों ने जो स्पीचे दी, पानी की प्राबलम है, बजली रहती नहीं है, बजली की बिले हजार-जार रुपे लोगों को आती है, तो बजली होती नहीं है, तो लोग बड़े परिशान हैं, जैसे की बिजेपी ने नौ hect राल से जंगलराज मचा के र सरकार को ऐलेक्शन करने चाहिए और लोगों को अपनी सरकार देनी चाहिए और जो यूटी में यह सर चड़ गे है अडमिस्टरेशन यहां पे स्टेट देने चाहिए और जो हमें महराजा ने स्टेट सब्जक्शेक्ट दी थी उसको वापस करना चाहे उससे हमें नोकरियों का ताफूस भी था हमें क्या कहते हैं वोट का ताफूस भी था और हमारी जमीनों का ताफूस भी था उन्नीस सो स्टाइस में दी थी माराजा ने हमें स्टेट सब्जेक्ट लाजा हम यहां पे आए हैं वरकरों से मिलने लोगों से मिलने लोगों क रख दिया, खदम करके रखा अपने आठ सालों में, आपने देखा किस तरीके से नोट बंडी की, आपने देखा किस तरीके से इन्हों ने जो है, क्या कहते हैं, जुडिस्री को इस्तिमाल किया, अपनी मर्जी से एलेक्शन कमिशन को इस्तिमाल किया, और जेस्टी को लोगों में टेक्स महेंगाई दुनिया की महेंगाई इतनी है कि हद से ज्यादा महेंगाई थी उसके बाद भी जीस्टी खाने पिने की चीज़ों पर दही तक पर जीस्टी लगा दिया तो मुझे लग रहा है कि आप इस सरकार को खुद ही रिजाइन देना चाहिए यहां सरकार कराने अब सरकार की जवाब दाई बनती है सरकार सरकार की जो मुझूदा सरकार है कहां पर दिखाई नहीं देती हमें गवर्णर से एलजी पे ले आए और एलजी के बाद एक एडवाजर पर वो जम्मू कश्मीर में क्या बला कर पाएगा इसलिए हमने कहा कि कांस्ट्यूशन डे आज उसकी बहुत बोड़ी इंपार्टरस है कि जमूरियत बहाल हो यहां पर पूर चुने हुए नमेंदे हो तो लोगों की मुश्किलाते हैं सुने भी उसका समधान को कर पाएं तो लेकिन आज जो खामिये यहां पे हैं मैं समझते हूं कि 9 साथ होगे सरकार जो हुआ है ज होटराज होटर यहां पर आपको मिलेंगे लगजिक और अन्य सेवाएं में इसके साथ साथ पहली बार आने वाले खामियों को 10% का डिसकॉंट भी दे रहा है होटराज तो बनी में जब भी होगी होटर की बात तो एक ही नाम होगा यार होटराज कि भी होज कि भी होटराज के लगपिए